प्रेम से बोलिए हर हर महादेव। हमारे YouTube channel Hindu Teerth Sthal में आपका स्वागत है। आदरणीय भक्तों, मैं आलोक तिवारी आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और इस समय हमारे चैनल के माध्यम से आपके सामने भगवान भोलेनाथ के बारह ज्योतिर्लिंगों की विशेष श्रृंखला चल रही है। पिछले वीडियो में आप बारह ज्योतिर्लिंगों में से प्रथम ज्योतिर्लिंग सोमनाथ ज्योतिर्लिंग के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त किए, लेकिन आज की इस वीडियो में हम पुनः सोमनाथ ज्योतिर्लिंग के बारे में ही बात करने जा रहे हैं। सोमनाथ ज्योतिर्लिंग का इतिहास बहुत ही खतरनाक रहा है। आज की इस वीडियो में हम सोमनाथ ज्योतिर्लिंग के संपूर्ण इतिहास के बारे में जानकारी आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं। इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिए और जानिए कैसे मुगलों ने, कैसे मुसलमानों ने हमारे इस पवित्र सोमनाथ मंदिर का विध्वंस किया था। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बता देना चाहते हैं कि हमारा दूसरा चैनल भी है जिसका नाम है आलोक तिवारी एस्ट्रोलॉजर। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उपलब्ध है। आप उस चैनल पर जाकर के ज्योतिष एवं अध्यात्म की संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। सोमनाथ मंदिर का इतिहास। सोमनाथ मंदिर हिंदू धर्म के उत्थान पतन के इतिहास का प्रतीक रहा है। अत्यंत वैभवशाली होने के कारण इतिहास में यह मंदिर कई बार तोड़ा गया और कई बार इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया गया। भारतवर्ष के गुजरात राज्य के प्रभास पाटन क्षेत्र में एक प्राचीन मंदिर ईसा पूर्व से ही स्थित था। वल्लभी के मैट्रिक राजाओं के द्वारा सातवीं शताब्दी में इसी स्थान पर पुनः एक मंदिर का निर्माण कराया गया। आठवीं सदी में सिंध के अरबी गवर्नर जुनायद ने अपनी सेना भेजकर इस मंदिर को पुनः नष्ट कर दिया। गुर्जर प्रतिहार राजा नागभट्ट ने अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में तीसरी बार इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया। इस मंदिर का निर्माण लाल बलुआ पत्थरों के द्वारा किया गया था। नागभट्ट द्वारा सौराष्ट्र में सोमनाथ मंदिर के दर्शन का ऐतिहासिक प्रमाण भी प्राप्त होता है। बाद में चालुक्य राजा मूलराज द्वारा नौ सौ संतानवे ईस्वी में इस मंदिर का जीर्णोद्धार कराया गया। इस मंदिर की महिमा और कीर्ति दूर दूर तक फैली हुई थी। अरब यात्री अल बरूनी ने अपनी यात्रा वृत्तांत के दौरान इस मंदिर का विवरण लिखा था, जिससे प्रभावित होकर के अफगानी लुटेरा महमूद गजनवी ने इस पर सत्रह बार आक्रमण करके इस मंदिर की सारी संपत्ति लूट ली। महमूद गजनवी ने एक हज़ार चौबीस में लगभग पांच हज़ार सेना के साथ सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण करके मंदिर की सारी संपत्ति लूटकर मंदिर को भी नष्ट कर दिया। जिस समय महमूद गजनवी ने मंदिर पर आक्रमण किया, उस समय मंदिर के अंदर लगभग पचास हजार श्रद्धालु पूजन कर रहे थे। महमूद गजनवी के आक्रांताओं ने समस्त श्रद्धालुओं की निर्ममता से हत्या कर दी थी।
मंदिर में नीलम के छप्पन खंभे थे और उन पर अमूल्य हीरे, मोती एवं अन्य रत्न भी जड़े हुए थे, जिन्हें लूट करके वह अफगानी लुटेरा अपने साथ ले गया। गजनवी के हमले के बाद गुजरात के राजा भीम और मालवा के राजा भोज ने इसका पुनर्निर्माण कराया। मंदिर का बार बार खंडन और जीर्णोद्धार होता रहा, पर शिवलिंग यथावत रहा। लेकिन सन एक हज़ार अड़तालीस में महमूद गजनवी ने शिवलिंग को खंडित कर दिया। राजा कुमारपाल ने एक हज़ार उनहत्तर ईस्वी में उत्कृष्ट पत्थरों द्वारा इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया था, जिसे अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात विजय के दौरान बारह सौ संतानवे ईस्वी में नष्ट करके प्रतिष्ठित किए गए शिवलिंग को भी खंडित कर दिया। इसके बाद भी कई बार मंदिर और शिवलिंग खंडित किया गया और मंदिर का पुनर्निर्माण होता रहा। सौराष्ट्र के राजा महिपाल द्वारा तेरह सौ आठ ईस्वी में इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया गया था। तेरह सौ पंचानबे ईस्वी में गुजरात के गवर्नर मुजफ्फर शाह ने इस मंदिर को एक बार फिर से नष्ट करके इसका सारा चढ़ावा लूट लिया था। चौदह सौ तेरह ईस्वी में सुल्तान अहमद शाह ने अपने पितामह का अनुकरण करते हुए एक बार पुनः सोमनाथ मंदिर का विध्वंस कर दिया था। इसके बाद पुनः हिंदू राजाओं के द्वारा इस मंदिर का पुनरुत्थान कराया गया। समय बीतने पर क्रूर मुस्लिम शासक औरंगजेब के काल में भी सोमनाथ मंदिर को दो बार तोड़ा गया था। पहली बार सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में और दूसरी बार सत्रह सौ छह ईस्वी में औरंगजेब ने सोमनाथ मंदिर को तोड़वा दिया था। मंदिर तोड़वाने के बाद भी जब औरंगजेब ने यह देखा कि उस स्थान पर अभी भी हिंदूगण पूजन अर्चन करने आते हैं, तो उसने वहां पर सेना की एक टुकड़ी भेज करके श्रद्धालुओं की हत्या करवा दी। जब भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा मराठों के अधिकार क्षेत्र में आया, तब सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में इंदौर की महारानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा मूल मंदिर से कुछ ही दूरी पर पूजा अर्चना हेतु सोमनाथ महादेव का एक और मंदिर बनवा दिया गया। भारत की स्वतंत्रता के बाद सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण। अभी वर्तमान में जो सोमनाथ मंदिर दिखाई देता है, इस मंदिर का निर्माण आजादी के बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल ने करवाया था। आजादी के बाद भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण का आदेश जारी किया था। सौराष्ट्र के पूर्व राजा दिग्विजय सिंह ने आठ मई उन्नीस सौ पचास को मंदिर की आधारशिला रखी थी तथा ग्यारह मई उन्नीस सौ इक्यावन को भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने मंदिर में jyotirling की स्थापना की थी और एक दिसंबर उन्नीस सौ पचपन को भारत के राष्ट्रपति ने इस मंदिर को राष्ट्र को समर्पित करते हुए इस मंदिर का लोकार्पण किया था। अब यह मंदिर लाखों लोगों के आस्था का केंद्र बन चुका है। उन्नीस सौ सत्तर में जामनगर की राजमाता ने अपने पति की स्मृति में उनके नाम से दिग्विजय द्वार बनवाया। इस द्वार के पास राजमार्ग है और पूर्व गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा भी स्थापित है। सोमनाथ मंदिर के निर्माण में सरदार वल्लभ भाई पटेल का बड़ा योगदान रहा।
भारत की स्वतंत्रता के बाद जब सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण की बात हुई, उस समय जवाहरलाल नेहरू ने सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण के प्रस्ताव को हिंदू पुनरुत्थानवाद कहकर के विरोध भी किया था। उस समय नेहरू से हुई बहस को कन्हैयालाल मुंशी ने अपनी पुस्तक पिलग्रिमेज टू फ्रीडम में दर्ज भी किया है। वे लिखते हैं कि कैबिनेट के बैठक के अंत में जवाहरलाल ने मुझे बुलाकर कहा, मुझे सोमनाथ के पुनरुद्धार के लिए किया जा रहा आपका प्रयास पसंद नहीं आ रहा है, यह हिंदू पुनरुत्थानवाद है। मैंने जवाब दिया कि मैं घर जाकर जो कुछ भी घटित हुआ है उसके बारे में आपको जानकारी अवश्य दूंगा। दिसंबर उन्नीस सौ बाईस में मैं उस खंडित मंदिर के तीर्थ यात्रा पर निकला। वहां पहुंचकर मैंने मंदिर में भयंकर दुर्व्यवस्था देखी। अपवित्र, जला हुआ और ध्वस्त, फिर भी वह दृढ़ खड़ा था, मानो हमारे साथ की गई कृतघ्नता और अपमान को न भूलने का संदेश दे रहा हो। उस दिन सुबह जब मैंने पवित्र सभा मंडल की ओर कदम बढ़ाए तो मंदिर के भग्नावशेषों को और बिखरे हुए पत्थरों को देख करके मेरे अंदर अपमान की कैसी अग्निशिला प्रज्वलित हो उठी, मैं बता भी नहीं सकता। के एम मुंशी आगे लिखते हैं, नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस के मध्य में सरदार वल्लभ भाई पटेल प्रभास पाटन के दौरे पर थे, जहां उन्होंने मंदिर का दर्शन किया। एक सार्वजनिक सभा में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने घोषणा की, नए साल के इस शुभ अवसर पर हमने फैसला किया है कि सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण करना चाहिए। सौराष्ट्र के लोगों को अपना सर्वश्रेष्ठ योगदान भी देना होगा। यह एक पवित्र कार्य है जिसमें आप सभी को भाग लेना चाहिए। कुछ लोगों ने प्राचीन मंदिर में खंडित अवशेषों को प्राचीन स्मारक के रूप में संजो कर रखने का सुझाव दिया, जिन्हें मृत पत्थर जीवंत स्वरूप की तुलना में अधिक प्राणवान लग रहे थे। लेकिन मेरा स्पष्ट मानना था कि सोमनाथ मंदिर कोई प्राचीन स्मारक नहीं है, बल्कि प्रत्येक भारतीय के हृदय में स्थित पूजा स्थल था, जिसका पुनर्निर्माण करने के लिए अखिल राष्ट्र प्रतिबद्ध था। इस प्रकार से भारत की स्वतंत्रता के बाद भारत के प्रथम गृह मंत्री ने अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति के माध्यम से भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के विरोध होने के बाद भी इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया। यह मंदिर भारतवर्ष में नहीं, पूरे विश्व में लोगों के आस्था का केंद्र बना हुआ है। इस प्रकार से इस मंदिर के इतिहास के बारे में इस वीडियो के माध्यम से जानकारी प्रस्तुत की गई। मैं आशा करता हूं कि यह वीडियो देखने के बाद आपके मन में एक खलबली अवश्य मच रही होगी कि इस मंदिर को इतनी बार तोड़ा गया, लेकिन हिंदुओं ने हार नहीं मानी, इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराते गए और आज की स्थिति में यह मंदिर भव्य रूप से खड़ा है, जिसमें श्रद्धालुगण आस्था की डुबकी लगाने के लिए दर्शन हेतु अवश्य जाते हैं। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।